तो दोस्तों अगला प्रश्न है इक्यावन। तो प्रश्न में पूछा गया है, सूरसागर किसी चली आती हुई गीति काव्य परंपरा का चाहे वह मौखिक ही रही हो, पूर्ण विकास सा प्रतीत होता है, ये कथन किसका है? तो यहाँ पर जो सही विकल्प होगा तो वो होगा विकल्प सी, आचार्य रामचंद्र शुक्ल। आचार्य रामचंद्र शुक्ल कहते हैं सूरसागर किसी चली आती हुई गीति काव्य परंपरा का चाहे वह मौखिक ही रही हो, पूर्ण विकास सा प्रतीत होता है। अगला प्रश्न है बावन, surdas की भक्ति पद्धति का मेरुदंड पुष्टि मार्ग ही है, ये कथन किसका है? तो ये कथन भी मोस्ट इंपॉर्टेंट है, कथन है आचार्य रामचंद्र शुक्ल का। आचार्य रामचंद्र शुक्ल कहते हैं कि जो surdas की भक्ति पद्धति का मेरुदंड पुष्टि मार्ग ही है। यहाँ पर डी सही विकल्प होगा। अगला प्रश्न है तिरपन, जा पर दीनानाथ डरे, इस पद में किस प्रकार की भक्ति लक्षित की गई है? तो इसमें है पुष्टि मार्गी भक्ति, बी सही विकल्प होता है यहाँ पर। अगला जो प्रश्न है चौवन, तो प्रश्न में पूछा गया है नंददास की सर्वश्रेष्ठ कृति इनमें से कौन सी है? जो नंददास अष्टछाप के प्रमुख कवियों में से एक थी, उनकी कृति के बारे में बताया है कि कौन सी उनकी सर्वश्रेष्ठ कृति है। तो जो उनकी सर्वश्रेष्ठ कृति है तो वो है रास पंचाध्यायी, सही विकल्प होगा ए। जो रास पंचाध्यायी थी वो नंददास की सर्वश्रेष्ठ कृति थी। अगला प्रश्न है पचपन, नंददास ने प्रेमाख्यानक काव्य परंपरा के किस ग्रंथ की रचना की है? तो जो नंददास ने प्रेमाख्यानक काव्य परंपरा की रचना की है तो वो है रूप मंजरी, बी सही विकल्प होगा यहाँ पर। अगला प्रश्न है छप्पन, तो प्रश्न में पूछा गया है नंददास ने किस ग्रंथ में रासलीला की आध्यात्मिक व्याख्या करते हुए कृष्ण, वृंदावन, मुरली, गोपी आदि को प्रतीक मानकर आध्यात्मिकता से जोड़ा है? तो यहाँ पर सही विकल्प होगा बी, सिद्धांत पंचाध्यायी। जो नंददास की कृति थी सिद्धांत पंचाध्यायी, उसमें नंददास ने रासलीला की आध्यात्मिक व्याख्या करते हुए कृष्ण, वृंदावन, मुरली, गोपी आदि को प्रतीक मानकर आध्यात्मिकता से जोड़ा है। बी सही विकल्प होगा। अगला जो प्रश्न है सत्तावन, तो यहाँ पर पूछा गया है इनमें से कौन सा ग्रंथ नंददास का नहीं है? विकल्प में है प्रेम बारह खड़ी, श्याम सगाई, माधवानल कामकंदला, रुक्मणी मंगल। तो सही विकल्प होगा सी, जो माधवानल कामकंदला है ये नंददास की कृति नहीं है। बाकी तीनों अर्थात प्रेम बारह खड़ी, श्याम सगाई, रुक्मणी मंगल, ये तीनों रचनाएं नंददास की है। जो माधवानल कामकंदला है ये आलम की कृति है, ना कि नंददास की। अगला प्रश्न है अट्ठावन, तो प्रश्न में पूछा गया है भ्रमरगीत का मूल प्रेरणा स्रोत कौन सा पुराण है? जो श्रीमद् भागवत पुराण है ये भ्रमरगीत का मूल प्रेरणा स्रोत पुराण माना जाता है। यहाँ पर ए सही विकल्प होगा।
अगला जो प्रश्न है उनसठ, तो प्रश्न में पूछा गया है सत्यनारायण कविरतन ने भ्रमरगीत परंपरा का कौन सा काव्य ग्रंथ लिखा है? जो सत्यनारायण कविरतन थे इन्होंने भ्रमरगीत का भ्रमरदूत नामक जो परंपरा का ग्रंथ लिखा है। यहाँ पर सी सही विकल्प होगा। अगला प्रश्न है साठ, प्रश्न में पूछा गया है बसो मेरे नैनन में नंदलाल, ये पद किसका है? जो ये पद है बसो मेरे नैनन में नंदलाल, तो ये मीराबाई का होगा। डी सही विकल्प होगा यहाँ पर। और ये प्रश्न मोस्ट इंपॉर्टेंट है, कहीं पर नोट करके रखिएगा। अगला जो प्रश्न है इक्यासठ, तो प्रश्न में पूछा गया है मोर पंखा सिर ऊपर राखही गुंज की माल गरे पही रोंगी, ये पंक्ति किस कवि की है? जो ये पंक्ति है ये है रसखान की। बी सही विकल्प होगा यहाँ पर। अगला जो प्रश्न है बासठ, तो प्रश्न में पूछा गया है प्रेम वाटिका के रचनाकार कौन है? जो रसखान थे ये प्रेम वाटिका के रचनाकार होंगे। सी सही विकल्प होगा यहाँ पर। अगला जो प्रश्न है तिरसठ, तो प्रश्न में पूछा गया है रसखान का जन्म कब हुआ था? तो जो रसखान का जन्म हुआ था तो ये हुआ था पंद्रह सौ तैंतीस ईस्वी में। बी सही विकल्प होगा। हाँ, यहाँ पर बता दूं आपको, अगर आपको इसका पीडीएफ चाहिए तो आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप के साथ जुड़कर उस पीडीएफ को प्राप्त कर सकते हो। अगला प्रश्न है चौसठ, या लकूटी अरु कामया पर राज तिहुपुर को तजी डारो, जो ये प्रसिद्ध उक्ति है किसकी है? तो ये उक्ति है रसखान की। ए सही विकल्प होगा। अगला जो प्रश्न है पैंसठ, प्रश्न में पूछा गया है उज्ज्वल नीलमणि के रचयिता कौन हैं? जो उज्ज्वल नीलमणि ग्रंथ है इसके रचनाकार हैं रूप गोस्वामी। सही विकल्प ए होगा। अगला प्रश्न है छियासठ, सूरसागर का काव्य रूप क्या है? जो सूरसागर का काव्य रूप है तो यह एक प्रबंध काव्य है। ए सही विकल्प होगा। और जो सूरसागर के रचनाकार थे ये थे surdas, इसे भी याद रखिएगा। अगला प्रश्न है सतासठ, तो प्रश्न में पूछा गया है मीराबाई की भक्ति किस प्रकार की है? जो मीराबाई की भक्ति थी ये थी माधुर्य भाव की। यहाँ पर सी सही विकल्प होगा। कई बार प्रश्न पूछा जाता है कि जो तुलसीदास की भक्ति थी ये किस प्रकार की थी, तो ये थी दास्य भाव की। और कई बार ये प्रश्न भी पूछा जाता है कि जो surdas थे इनकी भक्ति किस प्रकार की थी, तो जो surdas की भक्ति थी सख्य भाव की, तो इसे भी याद रखना। यहाँ पर जो माधुरी भाव की है ये मीराबाई की है, सख्य भाव की surdas की है और दास्य भाव की तुलसीदास की है, इसे भी याद रखिएगा। अगला प्रश्न देखते हैं अड़सठ, तो प्रश्न में पूछा गया है अष्टछाप की स्थापना का श्रेय किस आचार्य को है? पूछा गया है कि जो अष्टछाप की स्थापना किसने की थी, तो ये की थी विट्ठलनाथ ने। जो विट्ठलनाथ थे ये थे बल्लभाचार्य जी के पुत्र। यहाँ पर सही विकल्प बी होगा। कई बार ये प्रश्न भी पूछा जाता है कि जो विट्ठलनाथ ने अष्टछाप की स्थापना कब की थी, तो ये की थी पंद्रह सौ छप्पन में, माफ़ करना पंद्रह सौ पैंसठ में, इसे भी आप याद रखिएगा।
अगला प्रश्न है उनसठ, भक्तमाल के रचयिता इनमें से कौन है? जो कृति है भक्तमाल, इसके रचयिता के बारे में पूछा गया है और ये है नाभादास। सी सही विकल्प होगा। अगला प्रश्न है सत्तर, कृष्ण गीतावली के रचयिता कवि कौन है? जो कृष्ण गीतावली के रचयिता हैं तो ये हैं तुलसीदास। ए सही विकल्प होगा यहाँ पर। अगला जो प्रश्न है इकहत्तर, तो इसमें पूछा गया है इनमें से अष्टछाप का कवि कौन है? तो यहाँ पर जो अष्टछाप के कवि होंगे तो वो होंगे परमानंद दास। सी सही विकल्प होगा। बाकी जो ध्रुवदास है, नावादास है, surdas, मदन मोहन है, ये तीनों अष्टछाप से संबंध नहीं रखते हैं। सिर्फ परमानंद परमानंद दास ही अष्टछाप से संबंध रखते हैं। सी सही विकल्प होगा। अगला जो प्रश्न है बहत्तर, तो प्रश्न में पूछा गया है मध्यकाल के किस मुसलमान कवि ने कृष्ण भक्ति साहित्य की रचना की थी? तो ये की थी रसखान के द्वारा। सी सही विकल्प होगा। अगला जो प्रश्न है तिहत्तर, तो प्रश्न में पूछा गया है नंददास की किस कृति पर मुग्ध होकर उन्हें जड़िया उपाधि दी गई है? मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न है दोस्तों, तो ये उत्तर होगा विकल्प ए रास पंचाध्यायी। जो रास पंचाध्यायी ग्रंथ था, इससे मुग्ध होकर उन्हें विद्वानों द्वारा जड़िया कवि की उपाधि प्रदान की गई थी। ये सही विकल्प होगा यहाँ पर। अगला जो प्रश्न है चौहत्तर, तो यहाँ पर पूछा गया है रास पंचाध्यायी में किस छंद का प्रयोग मिलता है? तो ये भी मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न है, इसे भी कहीं पर नोट कीजिएगा। तो जो रास पंचाध्यायी में जो छंद का प्रयोग होता है तो वो होगा रोला छंद। डी सही विकल्प होगा यहाँ पर। अगला जो प्रश्न है पचहत्तर, तो पूछा गया है ध्रुवदास किस संप्रदाय के कवि थे? जो ध्रुवदास थे तो ये थे बल राधा वल्लभ संप्रदाय के कवि। सी सही विकल्प होगा यहाँ पर।